पिछले प्रेड में हमने त्रिकोड मिती योग और वैकुलन सुत्रों के आधार पर कुछ सर्वसमिकाओं को सिद्ध किया था उसी की करम में एक चोटा सा समिकर लेते हैं एक प्रश्ण लेते हैं यदि 10A is equal to 1 by 2 और 10B is equal to 1 by 3 तो सिद्ध कीजिए तो सिद्ध कीजिए सिद्ध कीजिए कि A प्लस B बराबर पाई बाई 4 इसको स्टार्ट करने के लिए हम 10 का योग फार्मूला उप्योग करते हैं 10A प्लस B हम जानते हैं कि 10A प्लस B is equal to 10A प्लस 10B अपान 1 माइनस 10A इन्टू 10B योप्योग करते हैं अब मान कुरक देते हैं 10A कमान 1 बाई 3 10B कमान 10A कमान स्वारी 1 बाई 2 10B कमान 1 बाई 3 1 माइनस 1 बाई 2 इन्टू 1 बाई 3 इसको हल करते हैं तो ये उपर 5 बाई 6 मिल जाएगा उपर मिल जाएगा आपको 5 बाई 6 और नीचे भी मिल जाएगे आपको 5 बाई 6 ये मिला के 1 हुआ तो आप देख रहे हैं कि 10A प्लस B is equal to 1 हुआ और 1 किसका वैल्ली होता है 1045 का तो यहाँ से इस इंप्लाई देट A प्लस B is equal to 1 45 डिग्री सिद्ध कर सकते हैं अब कुछ प्रस्ण कुछ सुत्र और आते हैं जो गुडनफल का योग और अंतर में रुपा अंतरन देखे बहुत हैं इंपोर्टेंट टॉपिक है ये ध्यान देंगे गुडनफलों का योग और अंतर में रुपा अंतरन गुडनफलों का योग और अंतर में रुपा अंतरन कैसे करते हैं अब ही आपने योग फार्मूला लिया है तो आपने देखा है कि साइन a cos b plus cos a into sin b is equal to sin a plus b आपने sin a plus b का योग फार्मूला देखा है इसी प्रकार से sin a minus b का sin a into cos b minus cos a into sin b is equal to sin a minus b इन समी करणों को एक बार जोड देते हैं एक बार घटा देते हैं यह समी करण नमबर 1 हुआ यह समी करण नमबर 2 हुआ समी करण 1 और 2 को एक बार जोड दीजी जब हम जोड़ेंगे यह cancel हो जाएगा और आपको मिलेगा 2 sin a cos b बराबर मिलेगा sin a plus b plus sin a minus b देखें समी करण नमबर 3 कहिए इसको आगे जब मिन दोनों समी करणों को घटाते हैं एक में दो को घटाते हैं तो घटाएंगे तो क्या मिलेंगे यह चिन बदल जाएगा और यह प्लस हो जाएगा यह cancel हो जाएंगे 2 cos a sin b मिलेगा 2 cos a 2 cos a into sin b घटा रहे हैं तिधर मिल जाएगे sin a plus b minus sin a minus b के रुप में मिलेंगे यह 4 पर है ठीक इसी प्रकार हम कॉस का योग और अंतर फार्मूला को लिखते हैं तो देखिए cos a into cos b plus sin a into sin b माइनस पहले लेते हैं माइनस यह cos a plus b का फार्मूला है यह फार्मूला ठीक उसी प्रकार से cos a into cos b plus sin a into sin b यह फार्मूला है आपका cos a minus b का फार्मूला है अंतर फार्मूला एक बार जोडते हैं दोनों को यह cancel हो जाएंगे जब जोडते हैं तो क्या हो जाएंगे 2 cos a into cos b is equal to cos a plus b in plus cos a minus b इसको हम समीकरन 5 कह देते हैं पुना एक बार जब घटाते हैं घटाएंगे तो क्या होगे माइनस यहां हो जाएगा और यह plus हो जाएगा यह minus हो जाएगा और यह क्या हो जाएगे यह भी minus हो जाएगे जब घटाएंगे अब घटाएंगे क्योंकि दोनों plus के हैं यहां पर अब यहां पर यह काम करते हैं कि हम इस समीकरन में यहां पर देखिए इस समीकरन में इसको घटाते हैं इस समीकरन में इसको घटाते हैं तो इस समीकरन में इसको घटाते हैं तो यह plus हो जाएगा और यह यहां पर minus हो जाएगा आपको क्या मिलेंगे दोनों कलके sin a sin b मिलेंगे रिड़ चनल के साथ घटाएंगे तो two sin a int में direct लिक रहा हूं sin b चुकि घटा रहे हैं किसमें किसको घटा रहे हैं इसमें इसको घटा रहे हैं तो cos a minus b minus cos a plus b cos a minus b minus cos a plus b के रूप में लिख रहे हैं इसको समीकर 6 कह दे अब यह आपने क्या किया कि गुड़न फल मतलब योग गुड़न फलों का योग और अंतर में वैखता है यह देखिए यहाँ पर गुड़न फल्क करूप में है योग और अंतर करूप में देखिए इस फार्मूला पर गौर कीज़े यह गुड़न फल्क है इसमें योग और अंतर करूप में आप लिखा है यह गुड़न फल्क करूप में है योग और अंतर करूप में आप लिखा ह रूप में आपने लिखा है, तो A प्लस B बराबर हमने C माना, तथा A माइनस B बराबर हमने D माना, यह हमने माना है D, तो हम दोनों को जब स्वाल करते हैं, तो A बराबर मिलता है C प्लस D बाइटू, और B बराबर मिलता है C माइनस D बाइटू, इसको स्वाल करके आप देख स रखते हैं ए बराबर मिलेगा c plus d by 2 और b बराबर c minus d by 2 तो अब यहाँ पर मान रखेंगे देखें यह समीकर किस रूप में मिलेगा तो यह देखें इसके इस पक्ष को पहले लेखते हैं sin c plus sin d sin c plus sin d यह मिला sin c plus sin d यहाँ पर मान रखेंगे तो 2 sin a का मान रख दिजे 2 sin c plus d by 2 into cos c minus d by 2 तो यही सुत्र क्या कहलाता है आपका योग और अंतर का गुडन फल के रूप में रूप में होता है वापस ठीक इसी प्रकार के जब हम माइनस पर जाएंगे इसको पहले लिखें sin c minus sin d तो यह हो जाएंगे 2 cos c plus d by 2 into sin c minus d by 2 इस फर्मुला को विशेज ध्यान में रखें हाला कि दोनों सुत्र एक ही है रुपांतरन बस किया हुआ है फिर आगे देखिए इस फर्मुले पर चर्चा करते हैं हम तो cos c cos c plus cos d by 2 into cos c minus d by 2 लेकिन आखरी नंबर का जो चाउंते नंबर का है उसमें विशेज तोर पर आप द्यान देंगे इस करम को पहले लिखते हैं तो cos c minus cos d तो यहाँ पर मिलेंगे 2 sin a तो 2 sin c plus d by 2 और यहाँ पर change हो जाएगा sin d minus c by 2 इसको विशेज तोर पर द्यान रखेंगे माइनस वाले फार्मुला में cos c minus cos d में विशेज द्यान रखेंगे 2 sin c plus d by 2 into sin d minus c by 2 होता है तो इन फार्मुला को योग और अंतर को गुलन फल की रुप में और गुलन फल को पुना योग और अंतर की रुप में रुपांत्रान आप कर सकते हो इन सुत्रों के अधार पर अभ्यास प्रश्नवली के प्रश्नों को या अपने प्रब्लम को बहुत ही आसान तरीके से हम हम इसको श्वालो कर सकते हैं तो अगले करम में कुछ यसी प्रकार के अभ्यास प्रश्णवली के प्रश्णों को हम अभ्यास करेंगे आए दिखते हैं कुछ प्रश्ण कुछ प्रश्ण अभ्यास कुछ प्रश्ण अभ्यास बुड़न फलों का योग और रूपांतरण के अंतरक रूप में रूपांतरण का कुछ प्रश्ण देखते हैं प्रश्ण करमांग एक साइन टुए प्लस साइन टुबी प्लस साइन टुबी इस इक्वल टु प्लस कॉस टुबी कॉस टुए प्लस कॉस टुबी इस एक्वल टु टैन प्लस बी की रूप में सिद्ध करना है इसको हल करने के लिए इस सर्वस्वमिका का बायापक्ष लेते हैं बायापक्ष इस एकॉल टू साइन 2A प्लस साइन 2B अपान कॉस 2A प्लस कॉस 2B अभी आपने फार्मूला पढ़ा है साइन C प्लस साइन D ये साइन C है ये D है तो इसका सुत्र होता है 2 साइन C प्लस D बाय टू इंटू कॉस C माइनस D बाय टू तो उपर का लिख लेंगे 2 साइन इस कोड को 2A को C मानिए 2B को D मानिए तो C प्लस D बाय टू 2A प्लस 2B बाय टू इंटू कॉस C माइनस D बाय टू 2a minus 2b by 2 उपर का हो गया अंसका अब हर में देखते हैं हर का cos c plus cos d तो यह होगा 2 cos c plus d by 2 into cos c minus d by 2 तो यह हो जाएगा 2 cos c plus d by 2 2a plus 2b by 2 into cos c minus d by 2 2a minus 2b by 2 आगे देखते हैं यहां से क्या हो जाएगा जब solve करेंगे तो 2 sin 2 to cancel हो जाएगा a plus b और यहां से भी 2 cancel हो जाएगा into cos a minus b अपन 2 cos a plus b और into cos a minus b cos a minus b cos a minus b से cancel हो गया 2 से 2 cancel हो गया और आपको मिलता है sin a plus b अपन cos a plus b और sin अपन cos theta होता है tan theta अर्थाथ a plus b और इस प्रश्ण का इस problem का यही अंस दाया पक्ष है आगे के समस्य में और देखते हैं cos cos 6 theta minus cos 4 theta cos 6 theta minus cos 4 theta upon cos sin के terms में है sin 6 theta plus sin 4 theta is equal to आपको सिद्ध करना है minus 10 theta बहुत ही आसान है इसको हल करने के लिए इस सर्वसमीका का या त्रिकोन मिती फलन का बाया पक्ष लेते हैं बाया पक्ष is equal to cos 6 theta minus cos 4 theta upon sin 3 theta plus sin 4 theta पुना आप देखते हैं cos c minus cos d इसका सुत्र होता है 2 sin जहां रखेंगे यह चौथे नंबर का है जो important है 2 sin cos c minus cos d तो 2 sin c plus d by 2 into sin d minus c by 2 इस रूप में यह प्रियोग होता है तो इसको हल करेंगे 2 sin c plus d by 2 6 theta plus 4 theta by 2 into sin d minus c by 2 4 theta minus 6 theta by 2 इसको प्रियोग करते समय विशेश ध्यान में रखेंगे अपान sin c plus sin d 2 sin c plus d by 2 6 theta plus 4 theta by 2 into cos 6 theta plus minus 4 theta by 2 2 से 2 कैंसिल हो गया देखें यहां पर sin यह हो गया 10 theta by 2 अरथा 5 theta sin 5 theta और यह sin देखें sin minus 2 theta by 2 अरथात minus sin theta और आपान नीचे मिलेंगे हर में sin 5 theta और यह minus sin है तो आपको मिलेंगे cos theta into cos theta कैंसिल हो गया फिर आगे देखें इसी क्रम में sin minus theta होता है minus sin theta तो यह minus sin theta बटे cos theta और यही मान होता है minus tan theta तो यह आपका दाया पक्ष़ है इसके बाद कुछ और विसेश प्रशनों का हम अध्यान करते हैं ध्यान दीजे sin a plus sin 3a plus sin 5a sin a plus sin 3a plus sin 5a अपान अब बहुत सल धंक से हल करने के लिए देखें अपान हम a plus 5a को ले लेते हैं क्योंकि a plus 5a का योग 6a और उसका हाँ पाएगा 3a 3a के साथ मैच हो जाएगा तो ज्यादा अच्छा है सरलत्रम ढंक से हल करने के लिए ब्रेकेट ले लेते हैं sin a plus sin 5a इस तरीके से आप कॉंबिनेशन कर सकते हो plus sin 3a ठीक इसके हर में भी उसी तरीक का इस्तेमाल करेंगे cos a plus cos 5a और plus cos 3a अब उपर में हम इसके अंस में लगाएंगे sin c plus sin d तो यह होता है 2 sin c plus d by 2 into cos c minus d by 2 2 sin c plus d by 2 a plus 5a by 2 into cos c minus d by 2 a minus 5a by 2 और plus sin a by 2 देखें यहाँ पर cos के टम्स में थोड़ा से इसलिए minus चिनाएगा तो भी कोई दिक्कत नहीं तो आप बड़े कोँ पहले लिखें जैसे हमने लिखा था a plus 5a 5a plus a लिखतें तो वो दिक्कत नहीं आता फिर भी कोई दिक्कत नहीं cos minus theta cos theta ही होता है और इसी प्रकार से cos c plus d by 2 तो 2 cos c plus d by 2 तो 5a plus a by 2 और इंटू cos अच्छा a plus 5a जैसे लिखा हम जैसे लिखें लिखें cos a minus 5a by 2 plus cos of 3a उपर में हम sin c plus d के फार्मूलक लगा दिए और नीचे में हम cos c plus cos d के फार्मूलक को लगा दिए उसके बाद दिखिए अब आप ध्यान देंगे 2 sin और यहाँ पर इसको solve कर लेते हैं 2 a plus 5a by 2 अर्था 6a तो यह हो जाएंगे 2 sin 2 sin 3a 6a by 2 अर्था 3a और into cos cos कुरूप में मिलेगा आपको 4a by 2 अर्था minus के θटा मिलेंगे तो cos of 2a चलो लिख लिए cos of minus 2a और plus है आपका sin 3a plus sin 3a बटे ध्यान देंगे 2 cos सेम इसी प्रकार से 3a मिलेंगे और cos minus 2a plus sin 3a plus sin 3a मिलेंगे अब यहाँ से एक काम करते हैं कि sin 3a sin 3a को काम लेते हैं देखिए यहाँ पर sin a plus b का फर्मॉल लिया sin c plus d 2 sin c plus d by 2 into cos c minus d by 2 और plus 3a उसकी आगे step में हैं फिर यहाँ से हमने ऐसा solve कर दिया फिर मिला आपको यहाँ से मिला आपको 2 sin 3a 2 sin 3a और cos minus theta cos theta होता है cos 2a plus sin 3a अपान आपको मिलेगा सेम इसी प्रकार से 2 cos 3a और यह हो जाएंगे cos of 2a plus sin 3a sin 3a 3a दोनों में common है sin 3a 3a दोनों में common है तो आपको मिलेंगे sin 3a बराबर मिला 2 cos 2a plus 1 अपान cos यहाँ से cos 3a sin a स्वारी हमने इस प्रश्न को सुरू से ही गड़बर लेके चला है यहाँ पर cos cos a और cos 3a और cos 5a ठीक है cos 5a फिर cos 3a cos 3a cos 3a यहाँ पर स्वारी cos 3a sin 3a अपान cos 3a तो आपको मिलेगा 2 cos a plus 1 और यहाँ से भी हम कामान ले सकते हैं cos 3a को तो cos 3a कामान ले लिजिए मिलेगा 2 cos 2a प्लस 1 इस तरीके से मिलेगा अब यह पूरा ब्रेकेट कैंसिल हो जाएगा और यह हो जाएगा 10 3a और यही हमारा दाया पक्ष है यही हमारा दाया पक्ष है तो इस तरीके से हम इस प्रष्णों को सहीं कॉंबिनेशन बनाके और फिर उसमें सुत्रों का मान रखे आसानी से हम हल कर सकते हैं इसी क्रम में अभ्यास किसी क्रम में कुछ और रश्णों को लेते हैं साइप प्लस साइप थी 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 3 theta sin 5 theta plus sin 7 theta is equal to 10 4 theta is equal to 10 4 theta इसको हल करने के लिए देखिया इसका बाया पक्ष लेते हैं sin theta plus sin 3 theta plus sin 5 theta plus sin 7 theta cos theta plus cos 3 theta plus sin 5 theta plus sin 7 theta ध्यान दो इसको सरालतम धंग से हल करने के लिए हम क्या करते हैं combination बनाते हैं sin theta और sin 7 theta का sin 3 theta और sin 5 theta का तो चलिए आगे बनाते हैं sorry cos में cos 5 theta plus cos 3 theta दोसरा combination बना लेते हैं cos 7 theta और plus cos theta अब देखते हैं कि इस पर formula लगाएंगे sin c plus d उपर में और नीचे में cos c plus d तो इसका होता है 2 sin c plus d by 2 2 sin 5 theta plus 3 theta by 2 into cos c minus d by 2 5 theta minus 3 theta by 2 ठीक उसी प्रकार से आगे भी हम हल कर लेंगे second bracket में 2 sin 7 theta plus theta by 2 into cos 7 theta minus theta by 2 पूरे का बटी में है आपका cos की पद में है तो cos में दोनों आते हैं 2 cos c plus d by 2 अरथा 5 theta plus 3 theta by 2 into cos 5 theta minus 3 theta by 2 और plus 2 cos 7 theta plus theta by 2 into cos 7 theta minus theta by 2 फिर आगे देखिए सब में से 2 को बाहर निकाले किया आप कैंसिल कर सकते हैं सब में से 2 को बाहर निकाले कैंसिल कर दिये sin 8 theta by 2 को लिख सकते हैं sin 4 theta या रहन दीजिए 2 sin 4 theta और यहां से cos theta by 2 हो जाए गई है 5 theta 2 theta by 2 अरथा cos theta यह मिला आपको cos theta second step में 2 cos theta 2 cos 4 theta और यह मिला आपको 7 theta 6 theta 6 theta by 2 मतलब cos 3 theta मिला cos 3 theta अपान 2 cos 4 theta और यहां पर भी मिलेंगे cos theta plus 2 यहां मिलेंगे cos 4 theta cos 4 theta और यहां पर मिलेंगे cos 3 theta एक विरस मिस्टिक हो गए यह sin मिलेंगे sin 4 theta sin अब यहां से दिखते हैं कि common क्या चीज़ है तो 2 sin 4 theta सब में common है 2 sin 4 theta उपर में common है तो आपको मिलेगा cos theta plus cos 3 theta ठीक उसी परकार से दोनों पदों में हर में cos of 4 theta common है तो यह मिलेंगे cos theta plus cos 3 theta यहां पर भी cos 3 theta मिलेंगे cos 3 theta तो आप देख रहे हैं पूरा कैंसिल हो रहा है 2 से 2 कैंसिल हो रहा है और आपको मिलेंगे sin 4 theta बटे cos 4 theta और इसका मान होगा tan 4 theta और यही आपका दाया पक्षा है आगे और देखिए महत्यपूर्ण प्रश्ण पर हम विचार करेंगे यह प्रश्ण रेजल्ट की द्रिष्टी कोड से काफे इंपॉर्टेंट है और प्रश्ण पत्रों भी पूछे जाते है sin 20 सिद्ध कहिए किजए कि सिद्ध किजए कि sin 20 into sin 40 sin 20 into sin 40 degree into sin 60 sin 60 into sin 80 degree is equal to 3 by 60 देखिए साइन 20 इंटू साइन 40 इंटू साइन 60 इंटू साइन 80 डिगरी इक्वल टू 3 अपान 60 इसको हल करने के लिए छात्र छात्रा विशेज ध्यान देंगी इस प्रश्न को हल करने के लिए इसका बाया पक्ष को हम लेते हैं साइन 20 साइन 40 डिगरी साइन 60 डिगरी इंटू साइन 80 डिगरी दो पार्ट में कर लेते हैं ब्लेक बोर्ड को अब यहां पंड साइन 60 डिगरी का मान को हम रख देते हैं साइन 20 साइन 40 साइन 60 कमार रूट 3 बाय टू और यह साइन 80 डिगरी तत्पस्चात हम क्या करते हैं इसको इधर बाहर लेते हैं 3 बाय टू और ब्रेकेट में एक प्यार बनाते हैं 20 और 40 डिगरी का साइन 20 डिगरी साइन 40 डिगरी को एक साथ और बाहर में रखते हैं साइन 80 डिगरी को इस तरीकिस बना ले अब चुकि इसमें 2 साइन 2 साइन बी को हम अगर रखना चाहते हैं तो इसमें 2 का मल्टिपिकेशन कर देते हैं और नीचे भी 2 का मल्टिपिकेशन हर में कर देते हैं तो यहाँ पर रूट 3 बाइ 4 हो गया 2 साइन A साइन B का फार्मूला तो यह होता है कॉस A माइनस B चौथे नंबर का कॉस A माइनस B माइनस कॉस A प्लस B तो यह हो गया कॉस A माइनस B 20 माइनस 40 द्यान देंगे 20 माइनस 40 और कॉस माइनस कॉस A प्लस B माइनस कॉस A प्लस B 20 प्लस 40 इस फार् देहां देंगे और into sine 80 degree into sine 80 degree फिर आगे आए रूट 3 by 4 ये cos –20 और cos –20 का मान होता है cos 20 लिख सकते हैं इसको ये cos 20 degree और ये cos 60 degree हो गया कॉस कॉस 60 डिग्री और इसके अंदर आप लिख लीजिए साइन 80 डिग्री को स्टा कॉप कीजिए फिर देखते हैं इसकी वैल्यू को रख देते हैं या एक काम करते हैं कॉस 60 के वैल्यू को रख देते हैं कॉस 60 का मान होता है रूट 1 बाइ 2 तो यह रूट 3 बाइ 4 हुआ और कॉस 20 माइनस 1 बाइ 2 इन्टू कॉस 80 डिग्री अब कॉस 80 डिग्री का मल्टिपिकरिशन दोनों स्टेप में कर देते हैं कॉस 20 इन्टू कॉस 80 तो मल्टिपिकरिशन कर दीजí above स्टेपिकरिशन कर देते हैं इन्टू स्टेप्रव त्वाइनस 1 बाइ 2 स्टेप दिग्री अब देखे फिर हमको 2 SIN A SIN B का फार्मूला इस्तेमान करना है 2 sin A 2 sin A और cos cos B cos B का formula यूज़ करना है तो 2 का multiplication करना पड़ेगा पूर इस टेप में तो ये 2 का multiplication हो गया यहाँ पी 2 का multiplication हो गया और ये 8 हो गया तो root 3 by 8 पुना देखिए 2 sin A cos B 2 sin A cos B का मान होता है sin A plus B plus sin A minus B तो ये हो जाएंगे sin A plus B 80 plus 20 और minus स्वारी plus sin A minus B sin A minus B sin 80 minus 20 और 2 to cancel हो जाएगा minus sin 80 last में minus sin 80 आगे पुना देखिए root 3 by 8 ये मिलेगा sin 100 degree और plus sin 60 degree minus sin 80 degree पुना 60 degree को आगी कर लिजे और इसको पुना इधर ले आएए root 3 by 8 ये मिल जाएंगे आपको sin 100 minus sin 80 और plus इसको मान को रख देते हैं plus root 3 by 2 के रूप में मान को रख देते हैं इसको बना लिजे फिर देखे रूट 3 by 8 20 by 2 मतलब sin 10 हो गया और plus ये root 3 by 2 अब हम जानते हैं कि cos 90 को जीरो होता है ये पूरा terms 0 हो जाएंगे पूरा terms 0 हो जाएंगे और आपको मिलेगा आपको मिलेगा गुला हो जाएंगा ये पूरा terms 0 हो जाएंगे देखे देखे रूट 3 इंटू रूट 3 3 हो गये और 8, 2, 9, 16 और यही इसका दाया पक्षा है यहां पर विसेज देखे देखे कि cos 90 कमान 0 हो जाएगा तो ये पहला step है ये complete 0 हो जाएगा और इसके साथ गुड़ा हो जाएगा 3 by 16 आपको प्राप्त होगा इस तरीके से इस प्रश्न को हम स्वाल्व कर सकते हैं इसी क्रम में और एक प्रश्न देखते हैं cos pi by 8 plus cos 3 pi by 8 plus cos 5 pi by 8 cos 5 pi by 8 और plus cos 7 pi by 8 7 pi by 8 इस इस प्रश्न में भी आप देखेंगे combination बनाएंगे ताकि हमको solve करने में आसान हो तो पहला combination pi by 8 और 7 pi by 8 का बनाएंगे दूसरा 3 pi by 8 और 5 pi by 8 का combination बनाएंगे चलिए combination बनाके इसके हमको बाइपक्ष को लिखते हैं तो हम लिखते हैं cos और बड़े कोड को पहले लिखते हैं बस नहीं लिखोगे तो भी चल जाएगा लेकिन इसमें ज़्यादा आसान होता है cos pi by 7 pi by 8 प्लस cos 5 pi by 8 एक combination मना लिए दूसरा combination cos 5 pi by 8 प्लस cos 3 pi by 8 इस प्रकार से combination बनाकर हम दिए गए सरोसमिका के बाइपक्ष को लिख लिए अब इसमें cos c plus d और इसमें भी cos c plus d का formula यूज़ करेंगे तो cos c plus d होता है 2 cos c plus d by 2 इंटू cos c minus d by 2 तो यह हो गया 2 cos c plus d by 2 7 pi plus 5 pi by 8 और by 2 ऐसा कर लिजे ठीक है इसी प्रकार से c minus d by 2 7 pi minus 5 pi by 8 by 2 सेम इसी प्रकार से आप 2 cos c plus d by 2 5 pi plus 3 pi by 8 by 2 इंटू cos c minus d by 2 5 pi minus 3 pi by 8 by 2 पुना हागे इसको हल करते है 2 cos देखिए यह हो गया 7 pi plus 5 pi 7 pi plus 5 pi यह हो गया 12 12 pi by 8 तो इसका मान हो जाएगा आपका स्वारी है हमने कॉंबिनिशन बनाया है 7 pi by 8 और pi by 8 का गरवर हो गया यहाँ पर 7 pi by 8 और pi by 8 का और दूसरा 5 pi by 8 और 3 pi by 8 का यहाँ थोला mistake हो गया तो यह pi by pi हो गया और यहाँ पर भी pi हो गया ठीक फिर आगे देखिए 8 pi by 8 8 8 cancel हो गया तो pi by 2 हो गया तो यह cos pi by 2 हो गया दूसरा देखते हैं इसको जब हल करेंगे तो यह 6 pi by 8 by 2 अर्थात यह कितने हो जाएंगे 3 pi by 8 हो जाएंगे cos of 3 pi by 8 cos of 3 pi by 8 यहाद देंगे इसी प्रकार से यहाँ पर कितने होंगे यह पास्तिन 8 8 cancel हो गया तो pi by 2 ही मिले आपर 2 cos 2 cos pi by 2 मिला और दूसरा इस टेप में आपको मिला पुना उसी प्रकार से 2 यहाँ से 2 हो 2 2 cancel हो गया तो कितने मिलगे pi by 8 मिले pi by 8 ध्यान देंगे तो solve करेंगे तो मिल जाएंगे आपको यह 2 2 का 4 हो 4 का फिर आपके cancel होके आपके pi by 2 आपको मिल जाएंगे pi by 8 मिल जाएंगे 2 2 4 आट 2 multiplication होके 5 by 8 मिलेंगे अब दोनों स्टेप में 2 cos pi by 2 2 cos pi by 2 common है तो आपको मिल रहा है cos pi by 8 यहां से मिल रहा है cos 3 pi by 8 और plus cos pi by 8 cos pi by 8 तो आप देखते हैं cos pi by 2 मतलब cos 90 cos 90 कमाल अल्रेड़ी 0 हो गया 2 into 0 और यहां जो भी result आए आपको 0 से multiplication होके आपको 0 मिल जाएगा plus cos pi by 8 is equal to 0 तो इस प्रकार से यह complete आपका 0 मिलता है जो कि आपके right hand side में है right hand side में है तो फिर आगे के प्रश्ण में हम देखेंगे कुछ ऐसे प्रश्ण वाली के प्रश्ण एक प्रश्ण एक चोटा सा प्रश्ण इसमें और लेते हैं यदी यदी a plus b यदी a plus b बराबर 45 है 45 डिग्री है तो कॉट a minus 1 कॉट a minus 1 इन्टू कॉट b minus 1 इकोल टू कॉट b minus 1 इकोल टू टू फूफ करना है यदी a plus b इकोल टू 45 है तो कॉट a minus 1 इन्टू कॉट b minus 1 एक्वल टू टू पूप करना है तो जो दिया गया है वहीं से हम सॉल करेंगे क्या दिया हुआ है कि दिया गया है ए प्लस बी बराबर 45 डिग्रे है चुकि कॉट के फार्म में है तो दोनों पक्षम में कॉट ले लेते हैं तो कॉट ए प्लस बी इस इक्वल टू कॉट 45 और आप जानते हैं कॉट 45 का मान वन होता है तो आगे इस टेप में कॉट ए प्लस बी के फार्मूलो का यूज़ कर लेंगे तो यह मिल जाएंगे कॉट ए इंटू कॉट बी माइनस वन अपान कॉट ए प्लस कॉट बी इस इक्वल टू इसका मान वन होता है फिर आगे देखते हैं क्रॉस मल्टिपिकेशन वहाँ पर कर देते हैं तो आपको मिलेगा कॉट A इंटू कॉट A इंटू कॉट B माइनस वन इस इक्वल टू वन के साथ मल्टिपिकेशन होगा तो कॉट A प्लस कॉट B फिर इसको हल करने के लिए काम करते हैं कि इसको पक्चानतर कर लिए थे complete 1 को अधर ले आते हैं और पूरे cot वाली रासी को अधर ले आते हैं तो cot A into cot B minus cot A minus cot B is equal to 1 चुक्कि हमको two proof करना है तो दोनों पक्षों में हम 1 का 8 कर देते हैं दोनों पक्षों में 1 का 8 कर देते हैं cot A into cot B minus cot A minus cot B plus 1 इधर भी जोड़ दिये और प्लस 1 राइट साइड में भी जोड़ दिये अब आगे देखिए इस इंप्लाई देट यहां से cot B दोनों स्टेप में इसको थोड़ा लिख लेते हैं cot A यहां से कामन ले लेते हैं तो cot A कामन लिए तो cot B minus 1 और यहां से minus 1 कामन लिए तो cot B minus 1 is equal to 2 गुरंखन रासी को लिख लेते हैं cot A minus 1 into cot B minus 1 is equal to 2 और इस प्रकार से हम इसको प्रूफ कर सकते हैं तो आज के इस पिरेड में बस इतना ही है अगले के विशावस्तो अध्यापन करेंगे नेक्स पिरेड में धन्यवाद कर ददो सकते हैं